सभी दोस्तों को जय हिंद, वंदे मातरम, राम राम। SSC MTS की नई भर्ती के एग्जाम को कैसे क्वालिफाई करना है उसके लिए बेस्ट स्ट्रेटजी और बेस्ट स्टडी प्लान लेके आया हुआ हूं। इस स्ट्रेटजी के साथ अगर आप दो महीना तैयारी कर लो तो आप आराम से SSC MTS की नई वाली भर्ती एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हो और 8000 पोस्ट में से अपना एक सीट पक्का कर सकते हो। इसकी शुरुआत करते हैं स्ट्रेटजी का। सबसे पहले कि कैसे आपका एग्जाम होता है और एग्जाम का लेवल क्या होता है। सबसे पहले अगर बात करें SSC MTS का, तो MTS में आपके सेशन वन और सेशन टू दो टाइप का पेपर होता है। इस पे करना है हमें ज्यादा फोकस करना है जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश के पेपर में। ये दो पेपर जो है यही आपके मेरिट बनाएगा और यही दो पेपर आपके सिलेक्शन करवाएगा। बात बाकी ये जो पेपर है ये सिर्फ पास करने के लिए है, तो मैथ पे ज्यादा ध्यान नहीं देना, ना ही ज्यादा रीजनिंग पे ध्यान देना है। मैथ में बस भैया इतना ही आपको पढ़ना है जितना मैं आपको बता रहा हूँ, इससे ज्यादा आपको मैथ में पढ़ने की भी जरूरत नहीं है। अब मैथ में क्या पढ़ना है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैथ में ये सारे टॉपिक्स हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं ratio, purpose, average, profit loss, simple interest, compound interest, time work, ठीक है। तो ये सारे टॉपिक में से आप कोई सा भी, मैं बताऊं कोई सा भी, जितने भी टॉपिक, कोई सा भी पांच टॉपिक आप कवर कर लेना मैथ का, और रीजनिंग के लिए मैं आपको टॉपिक बता रहा हूँ, ये सारे टॉपिक कवर कर लेना, हो गया, आप पास हो जाओगे, कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है। क्वालिफाई तो करना है तो आप आराम से क्वालिफाई हो जाओगे, कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। बस इतना ही दोस्तों आपको कवर करना है, आप आराम से क्वालिफाई हो जाओगे, ठीक है। मैं तो कोई भी पांच टॉपिक उठा लेना और रीजनिंग का ये जितना भी टॉपिक है सारे टॉपिक को कवर कर लेना, मैथ आपका क्लियर हो जाएगा। अब सबसे ज्यादा जो फोकस करना है हमें किस पे करना है, हमें करना है जीके, जीएस और हमारे इंग्लिश पे। यही जो है दोस्तों आपका सिलेक्शन कराएगी और यही है दोस्तों आपकी जो मेरिट बनवा के आपकी बार SSC MTS हवलदार या MTS की पोस्ट आपका नौकरी कराएगी। तो इस पे ज्यादा फोकस करने की जरूरत है। तो सबसे पहले दोस्तों SSC MTS एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए कुछ चीज हमें बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि हमें करना पड़ेगा, नहीं तो हम SSC MTS एग्जाम क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे। सबसे पहले इसके Syllabus को कंप्लीट करना पड़ेगा और किसके Syllabus को कंप्लीट करना है, सिर्फ दोस्तों आपके जीके, जीएस और इंग्लिश के Syllabus कंप्लीट करना है। मैथ और रीजनिंग को हटा देना है, कोई दिक्कत नहीं, सिर्फ पासिंग है, मैंने जितना आपको बताया उतना करना है बस। तो आपको Syllabus को कवर करना है इंग्लिश और जीके जीएस। इसके बाद दोस्तों PYQ, previous year solve paper, ये लगाना सबसे ज्यादा जरूरी है। और इसके लिए दोस्तों मैं आपको one of the best book recommend कर देता हूं, जो किरण पब्लिकेशन की पीवाईक्यू बुक आती है, जो कि दोस्तों आपके मैथ, रीजनिंग, जीके, जीएस, हिंदी सभी के आ जाती है। और ये सारे बुक बहुत इंपॉर्टेंट है आपके सिलेक्शन दिलाने में, क्योंकि मैं आपको बता दूं अब की बार दोस्तों जो SSC MTS का एग्जाम हुआ था 2023 में, ठीक है, उसका पूरा सेट्स इसको इस, इस बुक में आपको मिलने वाला है। करीबन 84 सेट्स का पूरा पेपर हुआ था और पूरा 84 सेट्स का पूरा पेपर दोस्तों इस बुक में आपको मिल जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं पूरा पेपर ही इस बुक में डाला हुआ है। तो ये बुक आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और ये बुक दोस्तों आपको परचेज जरूर करना चाहिए, क्योंकि यही बुक आपका सिलेक्शन कराएगी और कैसे सिलेक्शन कराएगी वीडियो के आगे में आपको पूरी जानकारी मिलती जाएगी। तो ये सारे बुक को आपको परचेस करना बहुत जरूरी है। सामान्य ज्ञान, सामान्य अध्ययन, हिंदी, इंग्लिश सभी के मिल जाएंगे, तो आप जिसको भी चाहो आराम से परचेस कर सकते हो, कोई भी आपको दिक्कत नहीं है। और जिस बच्चे को इतना भी दोस्तों नहीं करना है वो चाहे तो दोस्तों किरण पब्लिकेशन की और एक आती है कंबाइंड सॉल्व पेपर। इसमें दोस्तों आपको क्या है, सारा क्वेश्चन मिक्स होके दोस्तों एक ही बार आपको मिल जाएगा, कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है। हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। इसमें आपको टोटल 27 सेट्स मिलने वाले हैं, ठीक है।
और ये दोस्तों, ये आपकी जितनी बुक है आप इसमें पूरी पूरी सहायता कर देगी और इस सारे बुक का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और मैं आपको एक चीज बोलना चाहता हूं कि ज्यादा इंपॉर्टेंट जो बुक आपको परचेस करना बहुत जरूरी है, ये आपके पास होना ही चाहिए, तभी आप SSC MTS exam qualify कर पाओगे। ये दो बुक, एक है सामान्य आपके अध्ययन की और दूसरा ये इंग्लिश का, क्योंकि यही दो बुक आपके मेरिट बनवाएगी, याद रखना, ठीक है। और कैसे बनाएगी आपको मैं सब बताऊंगा, तो ये सारे बुक का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से आप इस बुक को परचेस कर लेना। और बात बाकी अब चलते हैं हम लोग अपने टॉपिक के ऊपर, आपको सारी इन्फॉर्मेशन देता हूं कि क्यों ये सारी बुक जरूरी है, ज्यादातर ये दो बुक हमें क्यों जरूरी है जिससे हम क्वालिफाई कर पाएंगे एग्जाम को। सबसे पहले हम लोग जीके जीएस को उठाते हैं। अब आपने एक चीज देखा होगा, जीके जीएस में क्या है ना, ज्यादातर क्वेश्चन आपने देखा होगा दो जगह से आते हैं। एक जीके जीएस के सारे हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिक्स, यहां से क्वेश्चन आते हैं। दूसरा स्टैटिक जीके का आता है, जैसे कि दोस्तों आप festival, dance, music, temple, sports, यहां से ज्यादातर क्वेश्चन आते हैं। तो दो टाइप का आपका दोस्तों पेपर में क्वेश्चन आता है जीके जीएस का, और ज्यादा क्वेश्चन यहीं से आता है, ठीक है। जैसे कि दोस्तों आप सोच लो हिस्ट्री, हिस्ट्री आप यहाँ पे देख सकते हैं, हिस्ट्री का पूरा दोस्तों आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी आपके यहाँ पे देख सकते हैं पूरा दोस्तों, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, ये सब कुछ आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। ये आप कैसे कंप्लीट कर पाओगे, तो आप किसी यूट्यूब चैनल से कर सकते हो, और यूट्यूब चैनल से अगर करोगे तो वो लोग बहुत ज्यादा टाइम ले लेते हैं। तो इसके लिए मैं आपको कुछ बुक रिकमेंड करता हूँ। लूसेंट की एक बुक आ जाती है, दूसरा किरण पब्लिकेशन की दोस्तों सामान्य ज्ञान की बुक आ जाती है। ये जो किरण पब्लिकेशन सामान्य ज्ञान की बुक है, ये भी दोस्तों आपके पूरा यहाँ पे Syllabus कंप्लीट करने में पूरी पूरी सहायता कर देगी। उसमें भी आपके हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस, ज्योग्राफी, आपके केमिस्ट्री, बायोलॉजी सब कुछ मिल जाएगा। तो किरण पब्लिकेशन सामान्य ज्ञान की बुक आती है जिससे आप ये पूरा जीके जीएस को कवर कर सकते हो। और जीके जीएस को कवर करने के लिए इनकी पीवाईक्यू बुक क्यों जरूरी है, देखिए ऐसे आपने हिस्ट्री का पूरा दोस्तों आपने कवर कर लिया, इसके बाद पीवाईक्यू लगा लिया, इससे आपको ये पता चलेगा हिस्ट्री का जो आपने टॉपिक पूरा कवर किया उसमें से कितना क्वेश्चन आपको याद है और किसका क्वेश्चन याद नहीं है, इसलिए पीवाईक्यू जरूरी है। तो आपने एक बार हिस्ट्री पढ़ लिया, फिर पीवाईक्यू लगा लिया, आपको पता चलेगा कौन सा याद हुआ है कौन सा नहीं हुआ है, कहाँ प्रॉब्लम हो रहा है, फिर से उसको एक बार रिवीजन कर लिया, हिस्ट्री आपका पूरा कवर हो गया। इसके बाद आपने पॉलिटी कवर किया, पॉलिटी में भी दोस्तों आपने पूरा कवर कर लिया, इसके बाद पीवाईक्यू लगा ली, आपको पता चल गया पॉलिटी में क्या आपने पढ़ा, क्या आपको याद हुआ क्या नहीं हुआ, फिर भैया कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे आपकी पॉलिटी भी कवर हो जाएगा, ऐसे ज्योग्राफी भी, केमिस्ट्री, बायोलॉजी भी सब कवर हो जाएगा। इसीलिए दोस्तों जैसे ही कोई आपका सब्जेक्ट कवर करो, पीवाईक्यू लगा लो, सारा आपका नॉलेज हो जाएगा। और सब्जेक्ट कवर करने के लिए सामान्य ज्ञान की बुक आ जाती है किरण पब्लिकेशन की, वरना लूसेंट की बुक तो बहुत ज्यादा चर्चित बुक है, आप सभी को पता है। ये दोनों बुक में से कोई सी बुक से आप परचेस कर सकते हो। सामान्य ज्ञान ये क्या है, अभी नई बुक निकाली गई है और लूसेंट की बहुत पुरानी बुक है और सामान्य ज्ञान की नई बुक है, तो नए पैटर्न पे है तो आपको समझने में आसानी होगी और ये ज्यादा आपके लिए अच्छी रहेगी। इसके बाद दोस्तों जीके जीएस में और एक पैटर्न आता है, सभी को पता है, स्टैटिक जीके, जहां से दोस्तों ज्यादातर क्वेश्चन बनते हैं। अप्रोक्स नहीं भी तो पांच से लेकर सात क्वेश्चन, और हो सकता है इसके दस क्वेश्चन तक भी बन जाते हैं स्टैटिक जीके से कभी कभार। तो ये चीज हमें कवर करना बहुत जरूरी है SSC MTS एग्जाम अगर क्वालिफाई करना है तो। सबसे पहले फेस्टिवल, इसको पूरा पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। डांस के बारे में पढ़ना पड़ेगा, इसे हम हिंदी में नृत्य भी कहते हैं, ठीक है। कौन से स्टेट में कौन सा नृत्य फेमस है, म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपके इंपॉर्टेंट टेम्पल, जो भी हमारे दोस्तों मंदिर वगैरह है, प्रमुख मंदिर, स्पोर्ट्स, स्पोर्ट्स में किसको अवार्ड मिला किसको नहीं मिला, अभी हाल ही में कौन सा स्पोर्ट्स चल रहा है, उसमें कितने लोगों ने पार्टिसिपेट किया है, कौन गोल्ड मेडल लेके आया हुआ है, पूरा सिक्स मंथ का दोस्तों पूरा आपको स्पोर्ट्स के बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा, तभी दोस्तों आप इस एग्जाम को क्वालिफाई कर पाओगे। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे अवार्ड वगैरह, किसको अवार्ड वगैरह मिला है मैंने आपको कहा ही है। इसके बाद दोस्तों इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन, WHO का हेडक्वार्टर कहाँ है, ठीक है, मेंबर एंड हेडक्वार्टर, इसको भी दोस्तों आपको पढ़ना पड़ेगा, इसको पूरा पढ़ के इसको कवर करना पड़ेगा। और इसको पढ़ने के बाद दोस्तों इसमें भी आपको पीवाईक्यू लगाने से आपको सारा नॉलेज हो जाएगी किस टाइप का क्या हो रहा है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, ये जो है आपका ये आपको कवर करना है। फिर सिक्स मंथ का जितने भी ये दोस्तों आपने ये कवर कर लिया, फिर आपको क्या करना है, सिक्स मंथ, सिक्स मंथ में जितने भी दोस्तों करंट में जो भी कुछ हुआ है उसके बारे में थोड़ा मोड़ा पढ़ लेना है। और आप आराम से सिक्स मंथ का करंट आप पढ़ लेना और बाद बाकी ये जितने भी टॉपिक है इसको कवर कर लेना, ठीक है। फेस्टिवल, डांस, नृत्य, temple, sports, award, important organisation, important headquarter, और इसके बाद दोस्तों ये सारे टॉपिक को हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस, ज्योग्राफी, ठीक है, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इसको कवर कर लेना। आप देखना जीके जीएस में आपका स्कोर बवाल आएगा। जो जीके जीएस का आपका पेपर होता है ना, यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं पच्चीस नंबर का पेपर होता है ना, आप इसमें से बीस क्वेश्चन आराम से सॉल्व करके आओगे, किसी का बाप आपका बीस नंबर नहीं रोकेगा अगर आप इतना कर लेते हो तो। आराम से जनरल में बीस नंबर आप टाप लोगे। अब बीस नंबर एक बार ले आए तो भैया सोचो आपका नौकरी के आप पूरा करीब पहुंच गए। इसके बाद जनरल अवेयरनेस जैसे खत्म हुआ, इसके बाद आता है हमारा इंग्लिश का पेपर, जिसमें आपको पच्चीस नंबर का क्वेश्चन देखने को मिलेगा। अब इंग्लिश को हमें कैसे कवर करना है, देखिए इंग्लिश को कवर करने के लिए थोड़ा सा क्रिटिकल है। क्यों क्रिटिकल है इंग्लिश कवर करना? क्योंकि नाइन्टी परसेंट हमारे जो बच्चे हैं वो सब हिंदी बैकग्राउंड से आते हैं और इंग्लिश वो समझ नहीं पाते, इसीलिए भाई जीके जीएस तो कवर हो जाता है लेकिन इंग्लिश कवर नहीं हो पाता। इंग्लिश के लिए क्या करें, तो इंग्लिश के लिए मैं आपको बोलूंगा, स्पेशल सजेशन दूंगा, नीतू मैम का क्लास आप देख सकते हो, नीतू मैम इंग्लिश बहुत अच्छा पढ़ाती है, आप उनके क्लास से जाके पूरा इंग्लिश को कवर कर सकते हो, वो दोस्तों आपका सब कुछ कवर कर देगी, वोकेबुलरी आपको पूरा कवर करा देगी नीतू मैम, ठीक है। और इसके बाद ग्रामर रूल हो गए, इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं और भी आपके इंग्लिश का है, रीडिंग हो गया, ये सब कुछ दोस्तों नीतू मैम कवर करा देगी। नीतू मैम से पूरा दोस्तों इसके इंग्लिश के Syllabus को कवर करना है। और इसके बाद दोस्तों कवर करने के बाद आपको पीवाईक्यू लगाना है किरण पब्लिकेशन का, क्योंकि दोस्तों Syllabus कवर करने के बाद आपको ये पता चल जाए कि हाँ आपने पूरा Syllabus कवर कर दिया, लेकिन पीवाईक्यू नहीं लगा होगा तो आपको ये पता नहीं चलेगा आप प्रॉब्लम सॉल्व कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो। तो इंग्लिश का पीवाईक्यू लगाना है। इसमें दोस्तों आप देखते हैं ग्रामर करीबन एक सॉरी इंग्लिश आपके वोकेबुलरी को एक घंटा पूरा आपको पढ़ना है और नीतू मैम से पूरा Syllabus कंप्लीट करना है। और इसके बाद दोस्तों वोकेबुलरी के बाद आप ग्रामर रूल आते हैं, जिसमें दोस्तों आप यहाँ देखते हैं इंप्रूवमेंट, एरर, ये सब दोस्तों आपको क्लियर करना है ग्रामर का। और ये दोस्तों आपको दो टॉपिक क्लियर करना है। देखिए मैंने अभी तक टीचर सजेस्ट नहीं किया था, लेकिन इंग्लिश के टाइम आपको चीजें इसलिए सजेस्ट कर रहा हूँ कि नाइन्टी परसेंट जो बच्चे होंगे और हमारे हिंदी बैकग्राउंड से आते होंगे और हिंदी बैकग्राउंड वाले बच्चे इंग्लिश में बहुत ज्यादा कमजोर होते हैं, तो नीतू मैम बहुत अच्छा समझाती है, वो पूरा आपको इंग्लिश पानी की तरह समझा देगी। तो उसमें क्या है ना, आपको और समझने में आसानी होगी और आपको मजा आएगा पढ़ने में। मैं लिटरली बोल रहा हूँ, नीतू मैम बहुत अच्छा पढ़ाती है, आपको मजा आएगा पढ़ने में, उनसे पढ़ोगे तो अच्छे से आप क्लियर कर पाओगे। इसके बाद दोस्तों हम देख सकते हैं हमारा एक और टॉपिक है रीडिंग।
अब बोलोगे रीडिंग तो बच्चे वाला चीज है सौरभ भैया, कौन सा चीज है, हम तो आराम से पढ़, लेकिन 90% बच्चे हिंदी बैकग्राउंड से आते हैं, मैं बार बार कह रहा हूँ हिंदी मीडियम वाले, वो भैया इंग्लिश का जो भी हो गया आपके पैसेज वगैरह हो गए, वो उनको समझ ही नहीं पाते, तो फिर उनको पता कैसे चलेगा। तो आपके दोस्तों रीडिंग के लिए आप दोस्तों न्यूज़पेपर वगैरह पढ़ सकते हो। इसके बाद दोस्तों एट क्लास एट्थ क्लास का जो स्टूडेंट्स का बुक आता है ना, वो भी दोस्तों पढ़ सकते हो रीडिंग के लिए। और वो जब आप पढ़ोगे तो आपको आसानी होगी पढ़ने में। देखिए आप बोलोगे एट क्लास के बच्चों का इंग्लिश बुक सौरभ भैया बहुत ये हो गया, हमें अच्छा नहीं लग रहा, लेकिन पढ़ना पड़ेगा, सिलेक्शन लेना है तो एट क्लास के बच्चों का बुक आप पढ़ोगे रीडिंग के लिए आपके बहुत अच्छा रहेगी। और दोस्तों आप यहाँ पे इंडियन न्यूज़पेपर जो आप पढ़ोगे इंग्लिश वाला, वो भी दोस्तों आपकी पूरी मदद कर लेगा, ठीक है, रीडिंग कवर करने के लिए। और इंग्लिश के लिए मैं आपको स्पेशली सलाह देना चाहता हूँ आप सभी के लिए, नीतू मैम को आप पूरा दोस्तों इंग्लिश के लिए फॉलो कर सकते हो, बहुत अच्छा पढ़ाती है। बाद बाकी और किसी को फॉलो करने की जरूरत नहीं, नीतू मैम को इंग्लिश के लिए आप कवर कर लेना। और बाद बाकी मैंने आपको ये बता दिया स्टैटिक जीके और जीके जीएस, ये जितना भी मैंने आपको टॉपिक बताया यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट बहुत सारे यूट्यूब चैनल है जो आपको दोस्तों हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस, ज्योग्राफी ये सब कुछ कवर किया हुआ है ऑलरेडी। तो वही जो कवर वाला वीडियो वही और एक बार देख लोगे तो आप आराम से सिलेक्शन ले पाओगे। फ्री ऑफ कॉस्ट आप SSC MTS एग्जाम क्लियर कर सकते हो। और ज्यादा फोकस जीके जीएस और दोस्तों आपको इंग्लिश में ही लगाना है, बाद बाकी और सारे टॉपिक पे ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है। जीके जीएस में आपको बोल रहा हूँ दिन में करीबन थ्री एच आर तीन घंटे, और आपका दोस्तों जीके जीएस तीन घंटा और इंग्लिश मिनिमम आपको थ्री आवर्स पढ़ना है। आप आराम से SSC MTS एग्जाम को क्लियर कर जाओगे। और ये सब पढ़ने के बाद आपको क्या करना है, आपको करना है रिवीजन। अब रिवीजन सबसे ज्यादा जरूरी है। आप किसी भी एग्जाम को क्वालिफाई करो, रिवीजन इतना जरूरी है जितना भाई मैं क्या बोलूं, रिवीजन सबसे ज्यादा जरूरी है। तो रिवीजन आपको कैसे करना है, आपको दोस्तों रिवीजन के लिए दो दिन लेना है, सैटरडे और संडे। आपको पांच दिन तक पूरा दोस्तों तीन तीन घंटा तक पढ़ाई करना है इंग्लिश और आपके जीके जीएस। लेकिन दोस्तों मैं बता दूं यहाँ पे संडे और सैटरडे के दिन दो दिन आपको खाली रिवीजन करना है। आपने जो भी सप्ताह में पढ़ा है उसको पूरा रिवाइज करना है। अब रिवाइज सबसे ज्यादा किसको करना है, इंग्लिश और जीके जीएस को। बात बाकी दोस्तों मैथ और रीजनिंग, जिन बच्चों का ऑलरेडी एसएसजीडी वगैरह की आप तैयारी कर रहे हो उनका मैथ और रीजनिंग पूरा कंप्लीट ही होगा, ज्यादा कोई बड़ी चीज नहीं, पास तो होना है, कोई बहुत बड़ी चीज है क्या, ठीक है। और जिन बच्चों का पूरा ही क्लियर नहीं है तो उन लोगों को भाई पूरा रिवीजन करना पड़ेगा, लेकिन ज्यादातर मैं आप बोलूंगा रिवीजन में फोकस करना जीके जीएस और इंग्लिश में। और इसमें दोस्तों क्या है, आपने जो नोट्स बनाया है पांच दिन तक, वो सारे नोट्स को आप एक बार रिवाइज कर लेना। जो भी इंपॉर्टेंट चैप्टर आपने पढ़ा है वो चैप्टर को एक बार रिवाइज कर लेना। और मैथ और रीजनिंग में भी सेम वही है, आपने मैथ का जो पांच चैप्टर कवर किया होगा, रीजनिंग का जो आपका पांच चैप्टर कवर किया उसको एक बार रिवाइज कर लेना, और यही आपके रिवीजन रहेगा। और इसके बाद दोस्तों एक आपको पीवाईक्यू, करीबन दोस्तों आपको एक पीवाईक्यू इंग्लिश का और जीके जीएस का लगाना बहुत जरूरी है। तो एक एक पीवाईक्यू आपको लगाना है इंग्लिश का और दोस्तों आपके जीके जीएस का एक पीवाईक्यू आपको लगाना है। मतलब दोस्तों एक एक कितना हो गया, दो, दो पीवाईक्यू आपको लगाना है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, और दो आपको मॉक टेस्ट लगाने हैं।
और इससे दोस्तों आपका क्या है, रिवीजन जो आपने किया है उसमें आपका कितना स्कोर आ रहा है इससे आपको क्लियर हो जाएगा और फ्यूचर का आपको स्कोर दिखाई देगा कि हाँ अभी अगर दोस्तों इतना स्कोर आ रहा है तो बाद में कितना स्कोर आ सकता है और बाद में हमारा कितना नंबर लाएंगे तो हमारा सिलेक्शन हो सकता है। और दोस्तों इसी हिसाब से दोस्तों आप रिवाइज करके आराम से ला सकते हो। अब पीवाईक्यू क्यों जरूरी है? पीवाईक्यू इसलिए जरूरी है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के पैटर्न के अकॉर्डिंग, और प्रीवियस ईयर का भी ज्यादा आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, नेक्स्ट ईयर जिस टाइप के क्वेश्चन आए थे उसी को अगर आप फॉलो कर लो तो आप SSC MTS के एग्जाम को आराम से क्वालिफाई कर सकते हो। एसएससी का इतिहास है, 90% क्वेश्चन इसके रिपीट होते हैं, ठीक है। आज दोस्तों अकबर के बारे में पूछ लिया तो कल अकबर के बेटे के बारे में पूछ लेगा, अकबर के बेटे के बारे में पूछ लिया तो लास्ट दोस्तों मुस्लिम शासक कौन था उसके बारे में पूछ लिया। इसी टाइप के इसे क्वेश्चन घुमाव होते हैं और एक दूसरे के साथ कनेक्टेड क्वेश्चन होते हैं, कोई बहुत बड़ी चीज है नहीं, 90% रिपीटेड क्वेश्चन है। इसलिए मैं बोल रहा हूँ ज्यादा फोकस पीवाईक्यू, मॉक टेस्ट और इंग्लिश पे करना, ये तीन चीज पे ज्यादा फोकस करोगे तो आप आराम से क्लियर कर लोगे। और जीके जीएस पे करना, बाद बाकी मैथ के लिए ज्यादा कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है, मैंने जितना बताया इतना ही मैथ और रीजनिंग में कर लेना, आप आराम से क्वालिफाई कर जाओगे। अब दोस्तों बहुत सारे लोग बोले कि क्या करे सौरभ भैया, हमें तो ज्यादा फोकस मैथ और रीजनिंग पे भी करना पड़ेगा, नहीं तो हमारा नहीं हो पाएगा। तो मैथ और रीजनिंग तो इतना जैसे आप पढ़ ही रहे हो, कोई बहुत बड़ी चीज है नहीं। ज्यादा फोकस भैया जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश लैंग्वेज में करें। हिंदी मीडियम वाला स्टूडेंट बहुत ज्यादा है जो कि सरकारी नौकरी की तैयारी करते हैं, तो उनका इंग्लिश में प्रॉब्लम होगा, तो इंग्लिश पे ज्यादा फोकस करना है और एग्जाम में क्वालिफाई करना। और पीवाईक्यू लगाना बहुत जरूरी है। तो इसी के लिए दोस्तों मैं आपको सजेशन देता हूं कि दो पीवाईक्यू आपके पास होना चाहिए, आपके पास कुछ हो ना हो, ये दो पीवाईक्यू आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है, इंग्लिश और सामान्य अध्ययन का। और दोस्तों ये दो पीवाईक्यू लेने के बाद दोस्तों आप चाहो तो ये कंप्लीट सेट भी ले सकते हो, जिससे आपको दोस्तों ये पता चल जाएगा। तो ये सारे बुक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सारे बुक का लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। और इस हिसाब से अगर आप तैयारी करो तो आप अगर टू मंथ तक दोस्तों अपने आप को रगड़ के तैयारी करो तो आप आराम से SSC MTS एग्जाम को क्लियर कर सकते हो। अब मैं आपको बोलूं प्रीवियस ईयर में SSC MTS अगर हम लोग रिकॉर्ड देखें, प्रीवियस ईयर में SSC MTS का कितना दोस्तों कटअप गया हुआ था, तो 138 दोस्तों लास्ट कटअप गए हुए थे SSC MTS की भर्ती में। इससे कम नंबर लाने से आपका नौकरी नहीं होगा, ये चीज आपको याद रखना है। 138 दोस्तों आपका लास्ट कटअप गया होता है SSC MTS का। तो अब आप डिसाइड करो कि आप मेहनत करके पढ़ाई करके सिलेक्शन लोगे कि नहीं ले पाओगे, क्योंकि दोस्तों पोस्ट आपके 8 के हैं और दोस्तों आपका कटअप लास्ट 138 गया हुआ था। तो अब आप बोलो कि आप इसे एग्जाम क्वालिफाई कर सकते हो कि नहीं कर सकते। मेरे ख्याल से आप आराम से इसके एग्जाम क्वालिफाई कर सकते हो, कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है। आपने प्रेफरेंस में ऑल स्टेट सब चूज किया होगा, तो कोई ना कोई स्टेट में अगर आप दोस्तों इतना नंबर ले आते हो, मतलब 140 नंबर तक आप ले आते हो, तो आप आराम से सिलेक्शन ले जाओगे। और इसके एग्जाम में क्वालिफाई करना कोई बहुत बड़ी चीज है भी नहीं है। मैं हमेशा बोलता हूँ तैयारी दिमाग से नहीं, तैयारी हार्ट से शुरू होती है। अगर आपने दिल से चाह लिया कि मुझे करना है तो आप कर जाओगे। अगर आप दिल से नहीं चाहोगे कि मुझे नहीं करना है, करना है, तो आप भाई पछताते रहोगे। अपना विजन क्लियर रखो, कुत्ते की तरह मत हो कि मुझे रोड पार करनी है, रोड पार नहीं करना है, गाड़ी कचार के चल जाएगा। अपना विजन बिल्ली की तरह क्लियर रखो, मुझे रोड पार करना है, जस्ट सेकंड रोड पार करना है, कुछ भी हो मैं रोड पार कर जाऊंगा। शेर की तरह विजन रखो, मुझे शिकार करना है तो मैं शिकार करूंगा और कैसे भी इस इंसान को मार के खाऊंगा। भेड़िए की तरह विजन रखो, अपने सामने कितना बड़ा भी जानवर हो, अगर वो झुंड में हो तो भाई वो जानवर जिंदा बच के नहीं जा सकता। उनका भी एक ही टारगेट होता है, इसको हमको मारना है तो हम कैसे भी इसको खा जाएंगे मार के। तो उसी टाइप से आपका विजन क्लियर रखना है कि हमें एग्जाम क्वालिफाई करना है SSC MTS का, हम किसी भी कीमत पे SSC MTS के एग्जाम को क्वालिफाई कर जाएंगे और अब की बार अपने माँ बाप का नाम रोशन करके दिखाएंगे। तो उसी टाइप से अपनी लाइफ में हमेशा विजन क्लियर रखना है। जैसे ही आपका विजन क्लियर होगा उतनी ही तेजी से आपका सिलेक्शन होगा। तो अब आप डिसाइड करो, आपको विजन क्लियर रख के सिलेक्शन लेना है, डरपोक की तरफ जिंदगी बितानी है। जय हिंद, जय भारत।